जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने Study 24 jharkhand YouTube channel में। दोस्तों, Jharkhand बोर्ड मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास 8, 9 और 11 के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2021-22 को आयोजित करने और साथ ही साथ Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के नियुक्ति की मांग को लेकर के 8 जनवरी 2022 को पूरे राज्य भर में शैक्षणिक हड़ताल की जाएगी और वहीं पर राजभवन जहां पर राज्यपाल बैठते हैं वहां पर भी धरना प्रदर्शन किया जाएगा। और दोस्तों, यह अपडेट आज के दैनिक प्रभात खबर में प्रमुखता से प्रकाशित किया गया है, जिसका हेडलाइन दिया गया है कि घोषणा के 17 दिन बाद भी जैक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नियुक्ति की अधिसूचना जारी नहीं। और दोस्तों, Jharkhand बोर्ड के क्लास 9 और 11 के छात्रों के लिए आज एक विज्ञप्ति भी निकला है, वह छोटा सा खुशखबरी है। कौन सा खुशखबरी है वो मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इसीलिए आप सभी Jharkhand बोर्ड के क्लास 8 से लेकर के 12 तक के जितने भी छात्र हैं हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिए। और दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल या फिर इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, चलिए हम लोग सबसे पहले इस अपडेट पर नजर डालें तो इसमें जो हेडलाइन दिया हुआ है कि घोषणा के 17 दिन बाद भी जैक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नियुक्ति की अधिसूचना जारी नहीं। और इसमें आगे जो दिया हुआ है वरीय संवाददाता रांची, यानी कि यह जो न्यूज है आज रांची से दैनिक प्रभात खबर में प्रकाशित हुआ है। और इसमें आगे दिया हुआ है कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक 103 दिनों से अध्यक्ष व उपाध्यक्ष विहीन है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जिस पर Jharkhand के लगभग 17 से 18 लाख छात्रों का भविष्य टिका हुआ है, उसका अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद 103 दिनों से खाली है, यानी कि वह जैक जो है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष विहीन है। दोस्तों, इसमें आगे जो दिया हुआ है कि इस कारण परीक्षा व वित्त संबंधी कार्य बाधित हैं। आपका परीक्षा लेना हो क्लास 10, 12 या फिर 8 से लेकर के 11 तक के छात्रों का, तो वो बाधित है। और साथ ही साथ Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के जितने भी कर्मचारी हैं उनके वेतन का भी भुगतान नहीं हो पा रहा है। दोस्तों, इसमें आगे जो दिया हुआ है कि सीबीएसई व आईसीएसई सहित दूसरे राज्यों के शैक्षणिक बोर्ड द्वारा 10वीं व 12वीं के फर्स्ट टर्म की परीक्षा ली जा चुकी है। दोस्तों, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जिस सीबीएसई बोर्ड का को फॉलो करता है वहां के 10 और 12 के छात्रों का फर्स्ट टर्म का एग्जाम ले लिया गया है। और वहीं पर आप सभी Jharkhand बोर्ड के छात्रों का अभी तक कोई टाइम टेबल भी नहीं निकला है और ना ही आपके एग्जाम को लेकर के कोई आधिकारिक घोषणा ही हुई है और आप सभी छात्र बहुत परेशान हैं। दोस्तों, इसमें आगे जो दिया हुआ है कि वहीं जैक द्वारा सिर्फ परीक्षा फॉर्म जमा लिया गया है। ये आप भी जान रहे हैं कि आपका जो परीक्षा का फॉर्म है वो 27 नवंबर 2021 तक भरा जा चुका है और आप लोगों ने भर दिया है और आप परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, इसमें आगे दिया हुआ है कि दिसंबर माह में परीक्षा लेने की घोषणा की गई थी 1 दिसंबर से 15 दिसंबर के बीच में, जिसे बाद में स्थगित कर दिया गया था, स्थगित कर दिया गया और नया तिथि अभी तक जारी नहीं किया गया है। आगे दिया हुआ है कि ज्ञात हो कि जैक ने अध्यक्ष व उपाध्यक्ष का पद 15 सितंबर 2021 से खाली पड़ा है और जैक नियमावली के अनुसार परीक्षा व वित्त संबंधी सारे अधिकार अध्यक्ष के पास होते हैं। यानी कि आपका एग्जाम लेने से लेकर के आपका जो है परीक्षा केंद्र निर्धारित करना, एडमिट कार्ड जारी करना, ये सारे काम अध्यक्ष के नेतृत्व में ही होता है। लेकिन आपके Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष का पद खाली है, जिसके कारण ये काम नहीं हो पा रहा है। दोस्तों इसमें आगे दिया है, वहीं स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने 10 दिसंबर को अध्यक्ष पद पर प्रोफेसर अनिल कुमार महतो और उपाध्यक्ष पद पर विनोद कुमार सिंह को नियुक्त किए थे, लेकिन इसके लिए अभी तक नियुक्ति संबंधी अधिसूचना अब तक जारी नहीं की गई है। ये हम भी जान रहे हैं कि उस दिन Jharkhand के माननीय शिक्षा मंत्री ने नामों की घोषणा करते हुए कहा था कि आज शाम में ही अधिसूचना जारी कर दी जाएगी, लेकिन यहाँ जो हम लोग देख रहे हैं कि लगभग दो सप्ताह से अधिक समय हो गया, लेकिन अब तक वो अब तक जो है घोषित नहीं किया गया है, यानी कि अधिसूचना जारी नहीं की गई है। दोस्तों इसमें आगे जो हम लोग देख रहे हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि आपके बोर्ड परीक्षा के आयोजन को लेकर के 8 जनवरी 2022 को पूरे राज्य भर में शैक्षणिक हड़ताल किया जाएगा और वहीं पर राजभवन जहां पर राज्यपाल बैठते हैं वहां पर भी धरना प्रदर्शन किया जाएगा। और इसके बारे में यहाँ जो दिया हुआ है कि वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने आंदोलन का निर्णय लिया। आपके बोर्ड परीक्षा को आयोजित करने के मांग को लेकर के वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने आंदोलन का निर्णय लिया है। और आप सभी Jharkhand board के जितने भी छात्र हैं या फिर उनके पेरेंट्स हैं या टीचर हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका बोर्ड एग्जाम हो जाए समय पर कोरोना आने से पहले, तो इसके लिए आप लोग इसको समर्थन कर सकते हैं या फिर आपकी मर्जी है। दोस्तों इसमें आगे दिया हुआ है कि इधर कक्षा आठ से लेकर बारहवीं तक के लगभग 24 लाख विद्यार्थियों के हितों के नुकसान को देखते हुए Jharkhand राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने आंदोलन करने का निर्णय लिया है। दोस्तों मैंने तो आपको कहा कि 17-18 लाख छात्र, लेकिन इस मोर्चा का कहना है कि Jharkhand में लगभग 24 लाख छात्र हैं जिनका भविष्य Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के हाथों में अभी जो है लटका हुआ है। आगे इसमें दिया है कि मोर्चा के रघुनाथ सिंह, सुरेंद्र झा, हरिहर प्रसाद कुशवाहा, देवनाथ सिंह व नरोत्तम सिंह ने लिए गए निर्णयों से अवगत कराते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट पूर्व में सभी बोर्ड परीक्षाओं का रिजल्ट 10 जून तक जारी करने की समय सीमा तय कर चुका है।
दोस्तों, आप सभी Jharkhand बोर्ड के जितने भी छात्र हैं, मैट्रिक का हो या फिर इंटरमीडिएट का है या फिर क्लास एट, नाइन और इलेवन का है, तो आपका जो फाइनल एग्जाम है उसका रिजल्ट कब तक जारी कर देना है। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है पूरे देश भर के सभी बोर्डों को कि 10 जून तक रिजल्ट को हर हाल में जारी करना है। लेकिन संकट ये है कि अगर कोरोना आ गया तो अगर आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम नहीं होता है तो ऐसे स्थिति में आपका फाइनल रिजल्ट कैसे निकलेगा, ये आप भी जान सकते हैं। इसीलिए आप सबों को भी अपने परीक्षा के आयोजन का मांग करना चाहिए। दोस्तों, इसमें आगे दिया हुआ है कि वहीं Jharkhand में अध्यक्ष का पद रिक्त है। नेतादय ने कहा कि 4 जनवरी तक जैक अध्यक्ष की नियुक्ति की जाए। इन सभी नेताओं का कहना है कि 4 जनवरी तक हर हाल में अध्यक्ष की नियुक्ति की जाए, नहीं तो नहीं तो क्या होगा। आगे दिया है कि वहीं Jharkhand में अध्यक्ष का पद रिक्त है और नेता लोगों ने कहा है कि नियुक्ति जल्द करो, यदि ऐसा नहीं किया तो 5 जनवरी को पूरे राज्य के 250 हाई स्कूल, संस्कृत स्कूल, मदरसा, इंटर कॉलेजों में शैक्षणिक हड़ताल की जाएगी। यानी कि जितने भी हाई स्कूल हैं, प्लस टू हाई स्कूल हैं, मदरसा विद्यालय हैं, संस्कृत विद्यालय हैं या फिर इंटरमीडिएट कॉलेज हैं, तो वहां पर हड़ताल किया जाएगा। कब किया जाएगा? 5 जनवरी को। 5 जनवरी को पूरे राज्य में हड़ताल किया जाएगा आपके बोर्ड परीक्षा के आयोजन को लेकर के। वहीं पर आगे दिया हुआ है कि 8 जनवरी को राजभवन के समक्ष महाधरना दिया जाएगा। 8 जनवरी को जहां पर राज्यपाल बैठते हैं रांची में राजभवन में, वहां पर आपके एग्जाम को आयोजित करने को लेकर के इस संयुक्त मोर्चा की ओर से धरना प्रदर्शन किया जाएगा। आगे इसमें दिया हुआ है कि इसके बाद भी अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं की गई है तो शिक्षा मंत्री के आवास को घेराव किया जाएगा। यानी कि सबसे पहले जो है 5 जनवरी को धरना प्रदर्शन पूरे राज्य भर में शैक्षणिक हड़ताल होगा, वहीं पर 8 जनवरी को राजभवन में होगा। और इसके बाद फिर भी आप लोगों के एग्जाम को लेकर के कोई ठोस निर्णय नहीं हुआ तो आपके शिक्षा मंत्री के आवास के पास भी धरना प्रदर्शन किया जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से आपके एग्जाम को आयोजित करने को लेकर के Jharkhand के इन लोगों ने मांग करना शुरू कर दिया है। और इसके बाद Jharkhand बोर्ड के क्लास 9 और 11 के छात्रों के लिए एक छोटा सा खुशखबरी है कि आपके लिए Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने विज्ञप्ति जारी किया है, जिसके अनुसार आपका जो रजिस्ट्रेशन चल रहा था क्लास 9 और 11 का, तो उसका जो डेट है उसे 11 जनवरी 2022 तक बढ़ा दिया गया है। तो आप सभी छात्र जितने भी इस एप्लीकेशन को या फिर कहें कि पंजीयन से संबंधित काम को नहीं कर पाए थे, तो अपने स्कूल या फिर इंटरमीडिएट कॉलेज में जा कर के इस काम को कर लें, ताकि आप आगे 2022-23 के एग्जाम के लिए, 23-24 के एग्जाम के लिए एलिजिबल हो सके। तो दोस्तों, इस तरह से आप सभी Jharkhand बोर्ड के लिए ये महत्वपूर्ण अपडेट था।
और ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होंगे मैं इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए। और दोस्तों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल या फिर इंफॉर्मेटिव रहा हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।